नमस्कार, A.S. ACADEMY YouTube channel में आपका स्वागत है और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं GDS Requirement 2022 का क्या कट ऑफ रहने वाला है मेल और फीमेल का। दोस्तों, इसके पहले मैं आपको 2020, 2019 और 2018 के कट ऑफ के बारे में बता दूं तो आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि एक्चुअल में 2022 में क्या कट ऑफ जाने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को कट ऑफ के बारे में शंका है कि एक्चुअल में कट ऑफ हकीकत में कितना जाएगा, क्योंकि इस बार बहुत सारे पोस्ट निकली हुई हैं और सभी स्टेट में निकली हुई हैं। तो हम यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के स्टेट वाइज बात करेंगे और आपको समझाएंगे। उसके पहले हम 2020 का देख लेते हैं कि 2020 में जो कट ऑफ गया था वो क्या गया था। इस वीडियो को बहुत ही जल्दी फिनिश करेंगे और सारी चीज़ें क्लियर भी करेंगे। दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने सबसे पहले सीरियल नंबर आप लोग देख रहे हैं, सीरियल नंबर लिखा है। उसके बाद कैटेगरी लिखी है, आपकी कौन सी कैटेगरी है, जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, जो भी है। इसके बाद आपका यहाँ पर कट ऑफ लिखा हुआ है कि किस कैटेगरी का कितना कट ऑफ गया था। जनरल की कैटेगरी की बात करें तो जनरल में 2020 में दोस्तों 77% तक गया था। इसके बाद ओबीसी की यदि हम बात करें तो ओबीसी का 77 यानी 77, यहाँ पर जनरल और ओबीसी का दोनों का बराबर कट ऑफ था। एससी की बात करें तो एससी में दोस्तों 75% पर गया था और एसटी का 66% तक गया था। दोस्तों, अब कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि यार 66% तक गया था तो मेरा 66% पर नहीं हुआ था। तो देखो, ये डिपेंड करता है कि किस स्टेट में कितने पद हैं और आपने किस जगह से फॉर्म डाला है और उस जगह का कितना परसेंटेज पर मेरिट लिस्ट गई हुई है, उसके अकॉर्डिंग ही ये कट ऑफ बनता है। ना कि ऐसा कि आपने यहाँ से डाल दिया और वहाँ की हाईएस्ट चली गई और उसके बाद दूसरी जगह का कम चला गया तो आप सोचो मेरा नहीं हुआ। ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ वैकेंसी, वहाँ पर नंबर ऑफ पद कितने हैं और किस एरिया से आपने डाला है, यानी किस स्टेट से डाला है, वो भी डिपेंड करता है, क्योंकि ये आपके जो भी है सर्कल वाइज डलती है कि किस सर्कल में आपने डाला है, जोन वाइज डलेगी। ठीक है, तो 2020 का कट ऑफ दोस्तों ये रहा। 2020 के बाद यदि हम 2019 के कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि 2019 में जो कट ऑफ गया था दोस्तों जनरल कैटेगरी का 78 गया था। अब आप सोच रहे हैं 2020 में 77 गया था और 2019 में 78, मतलब एक नंबर का डिफरेंस है। देखो, ओबीसी का 77 गया था 2020 में और यहाँ पर 75 गया था ओबीसी का। अब आप सोचो कि 2019 से लेकर 2020 में ओबीसी का बढ़ गया 2% और वहां पर जनरल का 1% कम हो गया था। एससी का यहाँ पर 70% गया था 2019 में और 2020 में आप देखें तो 75% गया था, यानी 5% की ग्रोथ हुई है एससी कैटेगरी में। एसटी की बात करें तो एसटी का देखो 65% पर यहाँ पर 2019 में रहा है और 66% आपका 2020 में, यानी आपका 1% की ग्रोथ हुई है। यहाँ पर आप इसका एवरेज और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस नहीं है, बहुत ही कम डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। जनरल कैटेगरी की बात करें 2018 का देखेंगे तो 18 में आपको दिख रहा होगा कि 82% जनरल कैटेगरी का गया था। इसके बाद ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 78% गया हुआ है, एससी की बात करें तो 75 परसेंट गया है और एसटी की बात करें 72 परसेंट गया हुआ है। अब आप देख रहे हैं कि पूरा क्राइटेरिया एससी एसटी ओबीसी का 19-20 परसेंट इधर उधर यानी आगे पीछे हो रहा है, बाकी ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है। तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो 2022 है, 2022 में इसी के आसपास में ही आपका रहने वाला है कट ऑफ। आपको ज़्यादा परसेंटेज देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि 2019, 20, 21 में आपको पता है सभी को जनरल प्रमोशन मिला हुआ है, यहाँ पर इतनी ज़्यादा परसेंटेज नहीं बनी, लेकिन सबकी ठीक ठाक बनी हुई है। ठीक है, तो चलिए हम बात करें अब 2022 में यदि दोस्तों रहने वाला कट ऑफ क्या रहेगा मेल और फीमेल का, जरा इसको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। उसके पहले हम आपको ये भी बताएंगे किस स्टेट का कितना कट ऑफ जा सकता है, किस स्टेट में हाईएस्ट जाएगा, तो वो भी जरा देखेंगे। पहले हम इसमें कट ऑफ देख लें, उसकी चर्चा कर लेते हैं। आप देख रहे हैं कि जनरल कैटेगरी देख रहे हैं, इधर पे मेल और फीमेल लिखा है, मैंने कट ऑफ मार्क्स लिखे हुए हैं और यहाँ पर पूरी आप देख रहे हैं कैटेगरी वाइज लिखा है। जनरल कैटेगरी में दोस्तों यदि मेल की बात करें तो 82 परसेंट तक जाने वाला है, फीमेल की बात करें तो 72 परसेंट तक जाएगा और 1-2 परसेंट वेरी कर सकता है। ओबीसी की यदि हम बात करें तो ओबीसी का 80 परसेंट जाएगा और फीमेल की बात करें तो 70 परसेंट जाएगा। इसमें 1-2 परसेंट ऊपर नीचे होगा, ये बात आपको बिल्कुल लेके चलना है। इसमें अब ईडब्ल्यूएस भी जुड़ गया है तो ईडब्ल्यूएस का 76 परसेंट मेल में जाएगा और फीमेल में 69 परसेंट जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, जिससे आपको याद रहेगा। एससी की बात करें तो एससी में 78 परसेंट जा रहा है और फीमेल में 68 परसेंट जा रहा है। ये मैं आपको बार बार क्यों बोलूँ कि 2-3 परसेंट ऊपर नीचे होगा, ये इसलिए होगा कि आपने किस डिवीजन से फॉर्म भरा है और उस डिवीजन की लिस्ट कहाँ तक गई है, उस डिवीजन में कितने पदों पर भर्ती होनी है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। एसटी की बात करें तो एसटी का 72 परसेंट मेल का और फीमेल का जाएगा 63 परसेंट फीमेल में रहेगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे यदि किस स्टेट का सबसे ज़्यादा जाएगा, किसका कम जाएगा, तो ज़रा उसको भी देख लीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ध्यान से ज़रूर ले लीजिएगा जिससे आपको पता रहे। आप यहाँ पर देख रहे हैं वैकेंसी और वैकेंसी की डिटेल। आंध्र प्रदेश में 1716 है, यानी आंध्र प्रदेश, आसाम और बिहार। यहाँ पर जो थोड़ा सा कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, मैं आपको बता दूं बिहार में कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, छत्तीसगढ़ का कट ऑफ जाएगा, यहाँ पर बिहार और छत्तीसगढ़ कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। आंध्र प्रदेश का भी कट ऑफ कम जा सकता है क्योंकि यहाँ पर आपको पता है लैंग्वेज तो लोकल चलती है, लेकिन फिर भी यहाँ का कम जाएगा, दिल्ली का कम जाएगा, गुजरात का थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, हरियाणा का मीडियम रहेगा, हिमाचल प्रदेश का कम रहेगा, जम्मू एंड कश्मीर का भी कम रहेगा, झारखंड, कर्नाटका, केरला, केरला और कर्नाटका की भी ज़्यादा जाएगा। आप लोग ये ना सोचें कि जहाँ ज़्यादा पद हैं वहाँ पर कट ऑफ आपका कम रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं। मध्य प्रदेश में चार हज़ार चौहत्तर पद हैं, लेकिन मध्य प्रदेश में भी कट ऑफ हाईएस्ट जाएगा और देखिएगा हाईएस्ट जाएगा तो आपको भी देखने को मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और नॉर्थ नॉर्थ ईस्टर्न में नहीं जाएगा। उड़ीसा, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र यहाँ पर भी ज़्यादा जाएगा कट ऑफ। याद रखना आप लोग जो भी फॉर्म भरें इसको सर्कल देख के फॉर्म भरें। यदि सर्कल देख के फॉर्म भरेंगे तो आपको ज़्यादा आसानी होगी कि किस एरिया में कितना कट ऑफ जा रहा है। और डिवीजन को जरूर सेलेक्ट कर लें, कौन से डिवीजन में आप फॉर्म भरना चाह रहे हैं।
इसके बाद आपका उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल, आपको यहाँ पर वेस्ट बंगाल में थोड़ा सा देखने को ज़्यादा मिलेगा और उत्तर प्रदेश में देखने को जाओ तमिलनाडु में, ठीक है। राजस्थान में भी जाएगा क्योंकि यहाँ पर विभिन्न भाषाओं के लोग रहते हैं और हिंदी जहाँ पर ज़्यादा बोली जाती है वहाँ पर कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। बाकी जिनकी लीगल मतलब रीजनल लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज है, वहाँ पर थोड़े से कट ऑफ कम जाने की संभावना है। तो दोस्तों इस कट ऑफ को आप समझ गए होंगे और आपके मन में कट ऑफ के लेके कोई भी प्रश्न है, कोई भी सवाल है तो एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके प्रश्नों के जवाब दे सकूँ। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे आपको सारी डिटेल हमारे चैनल पे मिल जाए।